Realme Indian smartphone market में budget category के अंदर बहुत अच्छे specification के साथ में smartphone को launch करके बहुत popular हो गया है और उनका price भी बहुत affordable होता है एसे ही दोस्तो Realme 2 Pro भी एक बहुत अज़ा smartphone है जो कि अभी recently launch आए अभी दोस्तो कोई जाया दिन नहीं हुआ है कंपनी प्लान करें एकर नया smartphone launch करने के लिए साथ दोस्तो इस smartphone की नाम Realme 3 या फिर Realme 3 Pro हो सकते है अभी दोस्तो रिसेंट एक latest report के इसाब से ये smartphone Geekbase वेबसाइट के ऊपर spot किया गया था जिससे दोस्तो इस smartphone के बारे में काफी ज़्यादा information वहां से लिख हुआ है तो उस्तो में इस पीडियो में आपको इसी smartphone के बारे में complete जानकरी देने वाला हूँ So guys, let's begin Realme 2 Pro के बाद अभी दोस्तो company प्लान करें बहुत जल देकर नया smartphone launch करने के लिए साय दोस्तो इस smartphone की नाम Realme 3 या फिर Realme 3 Pro हो सकते है जो कि Realme 2 Pro के एक successor होगा यहामें दोस्तो इस smartphone अभी recently Geekbench वेबसाइट के उपर spot के गए अगर दोस्तो आपको Geekbench वेबसाइट के बारे में पता नहीं है तो इस तो Geekbench एक benchmarking website है इंडियन मार्केट में कोई भी smartphone launch होने से पहले Geekbench वेबसाइट के उपर भेजा आता है benchmarking test के लिए यसे ही दोस्तो Realme 2 Pro भी भेजा गया था Geekbench के उपर benchmarking test के लिए जिससे दोस्तो इस smartphone अभी गलती से leak हो गया है अभी दोस्तो इसी leak से पता चला है कि स्मार्टफोन के अदर हमें Mediatek का Helio P60 प्रोसर देखने हो मिलेगा तो जोस्तो यहां पर प्रोसर के मामले में हमें कोई भी अप्गडेशन नहीं होगा क्योंकि दोस्त हमें Realme 1 में भी Mediatek का Helio P60 प्रोसर देखने हो मिला था अगर दोस्तो इस स्मार्टफोन के अदर कंपणी Mediatek का Helio P70 प्रोसर देता तो यह आर भी अच्छा अप्शन हो था क्योंकि Mediatek का Helio P70 अभी दोस्तो रिसेंटली लास्ट मौन लांच हो है जिसके अदर आपको बहुत सारे अपग्रेशन देखने हो मिलेंगे आपको बहुत सारे AI फिचर्स भी देखने हो मिलेंगे तो उस्तो हमें रिपोर्ट की हिसाब से बता जलाए कि अभी Realme 3 या फिरेल्मी 3 प्रो जो भी स्मार्टफोन भी रिसेंटली लांच होने वाला है उसके अदर हमें Mediatek का Helio P60 प्रोसर देखने हो मिलेगा यहां में दोस्तो रिपोर्ट की हिसाब से बता जारे कि इस फोन के अंदर हमें 4GB का RAM भी देखने हो मिलेगा साथ में 64GB इंटरा स्टोरेज भी देखने हो मिलेगा और यह फोन सायर dedicated microSD card slot के साथ आ सकता है साथ में दोस्तो एकर important बात है कि रिपोर्ट के हिसाब से Realme 3 स्मार्टफोन के अदर हमें book fast charging का feature देखने हो मिलेगा book fast charging दोस्तो ओपो का एक fast charging टेकनोजी है जिसे कि OnePlus का Dash fast charging एसे ही दोस्तो आपको Realme 3 के अंदर book fast charging का feature देखने हो मिलेगा अगर दोस्तो हमें budget price में book fast charging मिलता है तो definitely एक बहुत कमाल की feature होगा क्योंकि हमें Realme 1, Realme 2 and Realme 2 Pro के अंदर भी fast charging फीचर नहीं मिला था तो definitely दोस्तो अगर Realme 3 के अंदर हमें book fast charging मिलता है तो एक बहुत कमाल के अपगेड़ेशन होगा इसके बारे में दोस्तो आपका क्या opinion है मुझे ज़रूर बताना नीचे comments में इसके बाद दोस्तो अगर display and design की बात क्या जे तो इसके रिपूट के इस सबसे बता जारी कि इस smartphone के अंदर हमें Realme 2 Pro के तरह water drop like launch design देखने हो मिलेगा यहाँ पर हमें screen to body ratio में थोड़ा सा change देखने हो मिल सकते है बता जारी कि इस phone के अंदर हमें ज्यादा screen to body ratio देखने हो मिलेगा Realme 2 Pro के comparison में आनि कि इस smartphone की bezels and chin थोड़ा सा small होने वाला है Realme 2 Pro के comparison में साथ में इस smartphone के अदर हमें improved design देखने हो मिलेगा Realme 2 Pro के comparison में इसके बाद दूसतों अगर camera की बात करें तो उस्तों बता जारे कि smartphone के अंदर हमे phone के rear side में dual camera दिखने हो मिलेगा और phone के front side में एक single camera दिखने हो मिलेगा पर दूसतों हमें इस camera का megapixel के बारे में कोई भी इंफर्मेशन हमारे पास नहीं है पर दोस्तों इतना बता जा रहे है कि स्मार्टफोन की यह क्यामरा रियल्मी 2 प्रो से काफी अच्छा होने वाला है यहां पर हमें क्यामरा में कुछ अप्डेडेशन देखने हो मिलेगा तो डेफिनेटी इसका क्यामरा दिगर बैटरी देखने हो मिलेगा रियल्मी 2 प्रो अन रियल्मी 2 के कंपारिजन में तो इसके बारे में हमारे पास कोई भी अभी एकजाड इंफर्मेशन नहीं है आगे दोस्तों इसके बारे में अगर कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको सबसे पहले इस चलंग के अप्रो अप्डूरेट कर दूगा दोस्तों इतमार पास कम्प्लेट इंफर्मेशन रियल्मी के ऑफकुमिंग स्मार्पण रियल्मी 3 के बारे में यह समार्पण दोस्तों कुछ अफ़र aurक्डर के साथ आएगा इसके प्रेडरेसर के गंपारे जन में स्केंव फॉस्त आप कि इस स्मार्टफोन की बेस मेरेंट 10,000 रूपीज हो सकते हैं और इस स्मार्टफोन की हायर मेरेंट 15,000 रूपीज तक जा सकते हैं पर दोस्तों अभी कोई भी exact information नहीं है और यह स्मार्टफोन दोस्तों बता जाएर कि December महिने में इंडियान मार्केट में लौँच होगा अगर दोस्तों आगे इस स्मार्टफोन की प्राइजिंग आल नौटटट के बार में अगर कोई भी अपडेट आता है तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले इस चैनल के उपर ट्राइ करूंगा अप्टरेट करने के लिए उ मैं आपको बहुत अच्छा स्पेसिवेशन देखने में मिला है प्राइजिंग के हिसाब से तो डेफिनली दोस्तों हम एक्स्पेट कर सकते हैं कि ये स्मार्टफोन अच्छे प्राइस में अच्छे स्पेसिवेशन के साथ में डेफिनाइड लाउंच होगा इसके बारे में अगर दोस्तों आपको इस प्राइपोन के बारे में कोई भी सवाल है आपके मन में तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं मैं आपका रिपले जरूर दूँगा और ऐसे ही दोस्तों लैट्रिस टेक्मीज रिटेड वीडियोज के लिए आप हमार चनल को सब्सक्रेब कर आपके ने सासाथ बेल आइकों को भी प्रेस कर देना जैहिन